वेल्कम बैक तो अनदर वीडियो तो गाइस आज का इस वीडियो पे मैं सिखाऊंगा किस तर आप घर पे सिंपल तरीका से आप पोर्ट बना सकते हो तो यह है हमारा नौर्थ इस इंडिया के स्टैट तो गाइस इस पे आपको कुछ जाला चीज नहीं चाहिए तो मैं दिखा आप आप इसी वाला पोर्ट बना कि अपने फैमिली के साथ खा सकते हो तो यह नमक दाल देजिए आप कितना नमक आप तर इसको मुताविक नालिया तो गैस यह अभी उबल रहे हैं तब तक के लिए मैं अध्रग लास पीष को पीछ लेता हूं इसके बाद लाल मिर्च को भी एसको आप कैसे मैं बाता हूं बाता का विए तो टरह का ओते है एक हो थोड़ा होते और ऊ होते है तो इसमें क्या डिफरेंस होंई यह ऐख Elsie हैh चाहला के अधिim dette कि में नगछ बताना जगए जिसके बास बास ने यह लाद मरिच है तो इससे में आप आप पोर्क के साथ भी गर निकाल ले इंप सकते हो लेकिन इसे आप से करूगा निकालना बोग प्रोसेस लें तो तो पोर्क को अची तरह पकने दीजिए आप पकना बहुत ही इंपोर्ट ces तो अद्रग लसुन को फिसने देगाई तो उससे पहले एक टिप्स देना चाहूँगा अद्रग लसुन को फिसने से पहले आप उसमें बड़ा नवर मिला देजे तो आपका ये अच्छी तरह उसको पिस सकते हो पेसला देगा तो बैबर शुट को छोटा कर लेदा हूँ अधिक मिर्च में करने तो ये मिर्च को इससे पीस लेगा हूँ को जय को परसे शुट को शया जबा श्कीज अच्छी आप मेरम ने से लेख सबाड़ा है कर सो इतना में रखोंगा इसके बाद से क्या करना मैं बता मुए इस पोर्क को निकाल चुका है यहाश बूँ दो चुका है तो इसे में वाफस कादी वार मिलें तर्म में गरमें कि अब यहां से ही तेल निकलेगा और यह अपना हुद फ्राय होगा तो इस तरह आप पोग को थोड़ा देर पकने दूए अपलेस्ट लाल कलर आने तरह तेन फित्ति मेंट्स हिंग फ्रॉपी नश्माही खीए तेल देखी हुए जो आपको तो इसमें इसमें अभी तो इसमें दावन गाली जो मेरेड़ चिली पीसा तो अब दालता हुए अगर आपको कलर और भी इसका लाज चाहिए तो आप इसमेरी मिर्च भी दाल सकते हो तो उससे अच्छा कलर आते है तो यह उसके माझा पक चुगा है यह पॉर्क का तो अब भी बिखाता हूँ कैसे निखतेया पकने के वाद झाल झाल